तो हेलो गाइस, कैसे हो आप? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। यदि आप भी jio के रिटेलर बनना चाहते हैं, सिम और jio फ़ोन एक्टिवेट करना चाहते हैं, तो गाइस आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप Jio Pos Plus और Jio Pos Lite के रिटेलर कैसे बन सकते हैं, क्या डिफरेंस है इन दोनों एप्लीकेशन में। तो गाइज़ इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि Jio Pos Plus और Jio Pos Lite में क्या डिफरेंस है और आपके लिए कौन सा एप्लीकेशन बेस्ट रहेगा यदि आप एक रिटेलर बनना चाहते हैं। तो गाइज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कंप्लीट वीडियो देखना और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना, और अभी तक आपने मुझे टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से भाई मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर लें। उससे पहले Jio Pos Lite एप्लीकेशन के बारे में बताते हैं। जो Jio Pos Lite एप्लीकेशन है इसे कोई भी यूज़ कर सकता है। यदि आप एक नॉर्मल jio के यूज़र हैं तब भी आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर पाएंगे, और यदि आप एक रिटेलर बनना चाहते हैं तब भी आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर पाएंगे। जो इसकी आईडी रहेगी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। रिचार्ज करने पर आपको कंपनी फोर परसेंट कमीशन मिलेगा। जितना भी पैसा आप इसमें ऐड करना चाहते हैं वो आप अपने बैंक अकाउंट से ऐड कर सकते हैं, आपको किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी आपको फोर परसेंट कमीशन दे देगी। और अभी आपको मैं बताता हूँ कि Jio Pos Lite की आईडी किसके लिए बेस्ट रहेगी। यदि आप एक ऐसे यूज़र हैं जो अपने सभी फैमिली मेम्बर के रिचार्ज करना चाहते हैं तो आपके लिए Jio Pos Lite की आईडी बेस्ट रहेगी। आप रिचार्ज करके पैसा कमा पाएंगे। और यदि आप एक ऐसे दुकानदार हैं जो आप अपनी दुकान पर ओनली रिचार्ज की सुविधा रखना चाहते हैं, आप सिम एक्टिवेट नहीं करना चाहते, तब भी आपके लिए Jio Pos Lite की आईडी बेस्ट रहेगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है कि Jio Pos Lite की आईडी आप किस तरह बना सकते हैं। आप कंप्लीट वीडियो देख सकते हैं, ऊपर आई बटन पर भी आपको लिंक मिल जाएगा। कम आईडी बनाकर आप किसी का भी रिचार्ज कर सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। और अभी आपको बताते हैं कि Jio Pos Plus एप्लीकेशन में क्या डिफरेंस है। Jio Pos Plus application only retailer ही यूज़ कर सकते हैं। यदि आपकी कोई दुकान है, आप अपनी दुकान पर रिचार्ज और सिम एक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप jio के रिटेलर बन सकते हैं और Jio Pos Plus की आईडी बना सकते हैं। Jio Pos Plus की आईडी बनाने के लिए दो माध्यम हैं। आप ऑनलाइन भी Jio Pos Plus की आईडी बना सकते हैं और ऑफलाइन भी आप Jio Pos Plus की आईडी ले सकते हैं। और अभी मैं आपको बताऊंगा कि Jio Pos Plus की आईडी ऑफलाइन या ऑनलाइन तरीके से बनाने पर आपको कौन-कौन से फ़ायदे और नुकसान रहेंगे। यदि आप ऑनलाइन आईडी बनाना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल से Jio Pos Plus की आईडी बना सकते हैं, और यदि आप ऑफलाइन माध्यम से अपनी आईडी बनाना चाहते हैं तो आपको अपने नज़दीकी डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाना पड़ेगा और उन्हें बताना पड़ेगा कि सर मेरी दुकान है, मैं Jio Pos Plus का रिटेलर बनना चाहता हूं। वो आपकी Jio Pos Plus की आईडी बना देंगे। यदि आप अपने मोबाइल से Jio Pos Plus की आईडी बना लेते हैं तो आपको चार परसेंट कमीशन मिलेगा रिचार्ज करने पर। और एज़ कंपेयर टू ऑफलाइन, यदि आप ऑफलाइन आईडी बना लेते हैं, जैसे डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाकर आप आईडी लेते हैं, तो आपको छः परसेंट कमीशन मिलने वाला है। जब आपको डिस्ट्रीब्यूटर पेमेंट डालेंगे तो आपको चार परसेंट ही कमीशन मिलेगा। और बाद में जब आप अपने Jio Pos Plus के माध्यम से किसी का भी रिचार्ज करेंगे टू हंड्रेड से ऊपर का, तो कंपनी आपको बाकी का दो परसेंट आपके ऑटो रिवॉलेट वॉलेट में डाल देगी। टोटल आपका जो कमीशन रहेगा छः परसेंट आपका ऐसे बनेगा।
और जो सेकंड डिफरेंस है, यदि आपने Jio Pos Plus की आईडी डिस्ट्रीब्यूटर के माध्यम से ली है तो आपको सिम एक्टिवेट करने पर ट्वेंटी रुपीज़ ज़्यादा ओटीएफ मिलेगा एज़ कंपेयर टू ऑनलाइन। इनको सिम एक्टिवेट करने पर ट्वेंटी रुपीज़ कम ओटीएफ मिलेगा। और जो थर्ड डिफरेंस है, यदि आपने ऑनलाइन आईडी बनाई है तो आपको अपने बैंक अकाउंट से पेमेंट ऐड ऑन करना पड़ेगा, आपको खुद पेमेंट लगाना पड़ेगा। और यदि आपने डिस्ट्रीब्यूटर के माध्यम से आईडी ली है Jio Pos Plus की तो आपको डिस्ट्रीब्यूटरी पेमेंट डाल पाएंगे। और जो फोर्थ डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा भाई मुझे कमेंट में बताते हैं कि सर मुझे मैंने ऑनलाइन आईडी परचेज़ किया है, मुझे डिस्ट्रीब्यूटर सिम नहीं दे रहा। तो गाइस ये मेन डिफरेंस है। और यदि आपने ऑफलाइन आईडी लिया होगा तो डिस्ट्रीब्यूटर आपको खुद सिम देकर जाएगा और आपको स्कीम भी बता देगा क्या ओटीएफ है। सो गाइज आशा करता हूँ कि आपको कंप्लीट वीडियो देखने के बाद पता चल गया होगा कि Jio Pos Plus और Jio Pos Lite में क्या डिफरेंस है और आपके लिए कौन सा एप्लीकेशन बेस्ट रहेगा। यदि आप एक रिटेलर हैं या आप एक यूज़र हैं तो आपको कौन सा एप्लीकेशन परचेज़ करना चाहिए, किसकी आपको आईडी बनानी चाहिए। ऊपर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, आप आई बटन पर भी आपको लिंक मिल जाएगा। यदि आप Jio Pos Plus के रिटेलर बनना चाहते हैं तो आप Jio Pos Plus वाली वीडियो देख सकते हैं, और यदि आप Jio Pos Lite के रिटेलर बनना चाहते हैं तो आप वो भी वीडियो देख सकते हैं। दोनों वीडियो के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। और वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना, और अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। और यदि आप एक रिटेलर हैं तो अभी तक आपने मुझे टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से भाई मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर लें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब के लिए धन्यवाद। जय हिंद।